बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Education Talks. This is Shahid Raza, Assistant Professor, University of Education, Lahore. Our today's topic in this video will be about what are learning styles. Learning styles क्या होते हैं इसके बारे में हम देखेंगे। आप जानते हैं कि जब टीचर क्लास में जाता है तो क्लास में बहुत सारे बच्चे बैठे होते हैं और आपको ये जहन में रखना चाहिए कि सारे जो students हैं, बच्चे हैं, जिनको हम लर्नर कहते हैं, वो जो सीख रहे होते हैं, उनकी जो Learning होती है या अंडरस्टैंडिंग वो हासिल करते हैं, तो उनका एक स्टाइल नहीं होता। डिफरेंट बच्चे डिफरेंट तरह से सीखते हैं, उनकी Learning होती है। तो ये एक्चुअली Learning Styles हैं क्या, इसी को हम देखने जा रहे हैं आज के इस वीडियो में। तो बुनियादी तौर पर अगर हम बात करें तो बहुत सारे Learning Styles होते हैं, लेकिन बेसिकली जो सबसे ज़्यादा फेमस हैं, जो आपके जहन में होने चाहिए एज ए टीचर, वो जिनको हम कोर Learning Styles कहते हैं, वो तीन हैं। एक विजुअल है और दूसरा ऑडिटरी है और तीसरा जो है वो Kinesthetic है। तो ये तीन अगर आप जान लेते हैं तो आप बच्चों को उनके जो Learning style है उसको समझ कर अकॉर्डिंगली आप डील कर सकते हैं और पढ़ा सकते हैं, जिससे Learning ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगी और बेहतर होगी, उनकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बेहतर हो सकती है। लेकिन अगर आप इनको नहीं जानते तो डेफिनेटली एज ए टीचर आप फिर अगर सबको एक ही तरह से पढ़ा रहे हैं तो हो सकता है कि उनकी Learning students की उस तरीके से ना हो पाए। तो इसका जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो विजुअल, ऑडिटरी और Kinesthetic. तो सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं कि विजुअल किसे कहेंगे, कौन से ऐसे बच्चे हैं जिनका Learning style विजुअल होता है। तो visual learners are better able to retain information when it's presented to them in a graphic depiction. जब उनको ग्राफिकली प्रेजेंट की जाती है कोई इन्फॉर्मेशन तो उसको बेहतर रिटेन कर पाते हैं, यानी उनको अपने माइंड में ज़्यादा बिठा सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ये वो Visual Learners जो होते हैं। और एग्जाम्पल के तौर पे बताया जा रहा है कि जैसे एरोज़ हैं आप बनाते हैं, मसलन आप समझा रहे हैं तो एरो बना दिया, आप चार्ट्स जो है वो आप चार्ट्स डिस्प्ले कर देते हैं बोर्ड के ऊपर, और इसी तरीके से आप कोई डायग्राम बना देते हैं तो डायग्राम जो आप बना रहे हैं तो उससे भी उनकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा होगी। और सिंबल्स, आप डिफरेंट सिंबल्स यूज़ करते हैं और ये सिंबल्स हैं इससे भी जो है उनकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा होती है। और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो विजुअल इफ़ेक्ट रखती हैं, ये आप इस्तेमाल करके ऐसे विजुअल लर्नर जो है उनको बेहतरीन तौर पे पढ़ा सकते हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बेहतर हो सकती है। और ये जो Visual Learners होते हैं, they actually enjoy analyzing and observing things like pictures, diagrams and charts. और ये ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं, एंजॉय करते हैं, एनालाइज करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं वो चीज़ें जिससे विजुअल इम्पैक्ट आता है, जैसे पिक्चर्स हैं, diagrams हैं, चार्ट्स हैं।
और इसी तरीके से उनकी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो ज़्यादा क्लियर तौर पे उनके सामने आती है। अब इनको कैसे पढ़ाएं? How to teach visual learners. ऐसे बच्चे जो बैठे हुए हैं इनको किस तरीके से पढ़ाया जाए? Whether you are using a white board, smart board or giving a presentation, आप as a teacher white board use कर रहे हैं पढ़ाने के लिए, स्मार्ट बोर्ड यूज़ कर रहे हैं या प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, तो आपको मेक श्योर करना चाहिए कि Visual Learners जो है उनके लिए आप इनफ टाइम दें to process and absorb visual cues. जितने भी विजुअल क्यूज़ हैं उस पर ज़्यादा तवज्जो देते हैं ये बच्चे, तो ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए और बच्चों को प्रॉपर टाइम देना चाहिए। इसके बाद हम देखें तो Visual Learners जो है they should have access to supplementary handouts that detail subject matter through clear visual whenever possible. जब भी पॉसिबल हो तो क्लियर विजुअल जितनी भी इमेजेस हैं उसकी डिटेल आप देने की तरफ जाएं ताकि वो उनकी अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर हो सके। एडिशनली इसके साथ साथ आप और क्या कर सकते हैं कि इनको आप allow these learners to draw pictures and diagrams, यानी इनको आप मौका दें कि ये पिक्चर्स बना सकें, ये डायग्राम बनाएं और आप भी बनाएं एज ए टीचर समझाने के लिए, और फिर उनको एक्टिविटीज़ भी ऐसी दें जिसमें पिक्चर ड्रा की जाए, जिसमें डायग्राम बनाए जाएं, तो ये एक्चुअली उनको रीइंफोर्स करेगी उनके रिटेंशन टाइम और इसी तरीके से उनकी Learning को बेहतर बनाने के हवाले से। सेकंड जो इसमें Learning Style है वो है ऑडिटरी। और ऑडिटरी आप जानते हैं कि ये ऑरल इसे कहते हैं, ऑरल लर्नर्स होते हैं ये, यानी ये लिसनिंग जो है उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं। इन्फॉर्मेशन जो भी आप प्रोवाइड करेंगे वो बोलेंगे आप, और ये बोल कर सुन कर सीखते हैं। आप बोलेंगे एज ए टीचर और ये सुनेंगे। और जब आप लेक्चर पढ़ा रहे हैं, अगर आप सिर्फ लिखते चले जाएंगे विजुअल जो हम बात कर चुके हैं, और अगर आप बोलते नहीं हैं तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जब तक वो सुनेंगे नहीं और आप बोलेंगे नहीं, उनकी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग और Learning नहीं होगी। ये बच्चे कहलाते हैं Auditory learners. तो इनको आप वोकली जो है प्रेजेंट करते हैं, इन्फॉर्मेशन बोल के प्रेजेंट करते हैं। These learners work well in group settings, और ये ग्रुप सेटिंग्स में काम करते हैं, वर्क करते हैं, बेहतर परफॉर्म करते हैं जहाँ पे वोकल कोलैबोरेशन होती है, जहाँ पे आप बोलते हैं, डिस्कशन करते हैं, आप पार्टिसिपेट करते हैं, आप उसमें हिस्सा लेते हैं, आप उसमें अपनी थाट्स को बेहतरीन तरीके से प्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे ये एंजॉय करते हैं ऐसी सिचुएशन को। और आप कोशिश करें कि जो भी आप पढ़ा रहे हैं या बच्चे पढ़ रहे हैं वो बुलंद आवाज़ के साथ पढ़ें, रीडिंग अलाउड, तो इस तरह से उनकी Learning ज़्यादा होती है। So these are called auditory learners. Auditory learners जो है वो प्रिफर करते हैं, पसंद करते हैं ऐसा सब्जेक्ट मैटर कि जो साउंड के ज़रिए प्रेजेंट किया जाए।
और एडिशनली इसके साथ साथ और क्या चीज़ कर सकते हैं कि ये जो लर्नर है ये स्लो रीड करते हैं किसी चीज़ को, लेकिन रीड अलाउड, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे लेकिन बुलंद आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो रिपीट करें थिंग्स को, जो आप उनको बताना चाहते हैं तो हेल्प करें कि उनका बेहतरीन Learning हो सके, वो चीज़ों को अपने माइंड में बिठा सकें। तो रिपीट करते चले जाएंगे, बोलते जाएंगे, बेहतरीन आपकी वॉइस, पिच और जो लेवल है आपका साउंड जो है वो प्रॉपर जानी चाहिए उन तक। तो इन बच्चों को, ऐसे लर्नर्स को जो Auditory learners हैं, इस तरीके से पढ़ाया जा सकते हैं। अच्छा, तो इसको कैसे पढ़ाया जाए ऐसे बच्चों को जो Auditory learners हैं? तो इनके लिए अगर आप लेक्चर दे रहे हैं तो आप मेक श्योर करें कि एड्रेस करें Auditory learners को कि डायरेक्टली जो है उनको इन्वॉल्व किया जाए कन्वर्सेशन में, यानी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन वो बोल पाएँ। ऐसी एक्टिविटीज़ आप डिज़ाइन करें कि जिसमें बोलने का मौका दें और उनको शामिल करें। डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स के हवाले से अगर आप बात कर रहे हैं तो उनको मौका प्रोवाइड, अपॉर्चुनिटी दें कि उसमें वो पार्टिसिपेट कर सकें और रिस्पॉन्ड कर सकें। जैसे ग्रुप डिस्कशन करवाई जा सकती हैं, एंगेजिंग वीडियोस हो सकती हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग्स हो सकती हैं। तो इस तरीके के बहुत सारे ऑप्शंस आप क्लासरूम में यूज़ कर सकते हैं। तीसरा जो हमारे पास Learning Style है वो है Kinesthetic. और Kinesthetic कौन से लोग होते हैं कि जो फिज़िकली एक्टिव होते हैं, taking a physically active role, यानी ये फिज़िकली एक्टिव होते हैं और अपनी परफॉर्मेंस देना चाहते हैं, मूवमेंट से रिलेटेड होते हैं। तो kinesthetic learners are hands on and thrive when engaging all of their senses during course work, यानी ये जब एंगेज करेंगे इनको डिफरेंट एक्टिविटीज़ में तो बेहतर परफॉर्म करेंगे, ज़्यादा बेहतर Learning होगी। यानी ये ऐसे लोग हैं जो करके सीखते हैं, यानी ये काम करेंगे, एक्टिविटीज़ करेंगे, कोई परफॉर्मेंस देंगे, कोई टास्क खुद करके सीखेंगे। इस तरीके के ये जो लर्नर्स होते हैं इनको कहते हैं Kinesthetic, जो फिज़िकली एक्टिव होते हैं बहुत ज़्यादा। ऐसे बच्चे भी आपको क्लासरूम में मिल जाएंगे। तो इसके हवाले से आप क्या करते हैं कि अपने कोर्सेज जो डिज़ाइन करते हैं उसमें जो एक्टिविटीज़ आप देते हैं वो अकॉर्डिंगली आप उसको डिज़ाइन कर सकते हैं। तो Kinesthetic Learners को हम कहते हैं कि टैक्टाइल लर्नर्स। और ये क्या होते हैं कि ये फिज़िकली एक्ट आउट इवेंट्स और डिफरेंट जो इवेंट्स हैं उसमें फिज़िकली पार्टिसिपेट करते हैं, खुश होते हैं और फिर Learning होती है, और अपने सेंसेस को यूज़ करते हैं Learning को हासिल करने के लिए। ये ऐसे जो बच्चे हैं इनको आप इजीली फाइंड कर सकते हैं, तलाश कर सकते हैं। थोड़ी सी आप तवज्जो दें तो आपको पता चलेगा कि क्लासरूम में ऐसे बच्चे जो आराम से नहीं बैठ पाते, डिफ़िकल्टी फील करते हैं सिटिंग के हवाले से, एक जगह पे ज़्यादा देर नहीं बैठेंगे, वो मूवमेंट करते रहेंगे, हरकत करते रहेंगे। तो अगर ऐसे बच्चे हैं तो इनको फ्रीक्वेंट ब्रेक्स चाहिए होती हैं ताकि ये जो स्टडिंग पीरियड है उनका पढ़ने का, इसके हवाले से वो बहुत ज़्यादा बर्डन फील ना करें और उनका जो स्टाइल है Kinesthetic, उसके ज़रिए आप इनको अगर ब्रेक टाइम देंगे तो फिर डेफिनेटली वो बेहतर Learning जो है वो कर पाएंगे। तो यहाँ सवाल पैदा होता है कि ऐसे बच्चों को जो Kinesthetic Learners हैं इनको कैसे पढ़ाया जाए। अभी हम कुछ बातें डिस्कस कर चुके हैं, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि when possible get kinesthetic learners up and moving. इनको आप हरकत में रखें, इनको ऐसी एक्टिविटीज़ दें जिसमें प्रैक्टिस करें, ये फिज़िकली काम करें, एक्टिविटीज़ करें, गेम्स हैं, स्पोर्ट्स हैं, इस तरह की एक्टिविटीज़ में इनको शामिल करें। मसलन अगर आप ड्रामा पढ़ा रहे हैं और अगर आप शेक्सपियर पढ़ा रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो वो जो ड्रामा पढ़ा रहे हैं उसमें जो डिफरेंट सीन्स हैं, डिफरेंट एक्ट्स हैं, ये ज़िम्मे लगा दें उन बच्चों को कि वो करके दिखाएं, वो परफॉर्म करें वो ड्रामा वहाँ पे। अगर इस तरीके की एक्टिविटीज़ आप देते हैं जिसमें वो फिज़िकली पार्टिसिपेट करते हैं तो फिर बेटर Learning होती है और बेहतर सीख पाते हैं वो, क्योंकि उनका स्टाइल ऐसा है, Learning style Kinesthetic है। तो अगर टीचर उसके अकॉर्डिंगली जो भी स्टाइल होता है, Learning style बच्चे का, उसको अंडरस्टैंड नहीं करता और उसके अकॉर्डिंगली जो एक्टिविटीज़ हैं उनको डिज़ाइन नहीं करता, तो डेफिनेटली फिर Learning उस तरीके से नहीं होती और बच्चे ज़ाहिर है पीछे रह जाते हैं। उनकी जो पोटेंशियल है, जो परफॉर्मेंस वो दे सकते थे, अगर उनको अंडरस्टैंड कर लिया जाता तो वो नहीं दे पाते। इसलिए ज़रूरी है कि इनको समझना चाहिए टीचर के लिए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि ऐसा माहौल क्रिएट करें जहाँ पे वो गेम्स के ज़रिए सीख सकें बच्चे, उनको एनकरेज करें। तो ये कुछ Learning Styles थे बुनियादी तौर पर तीन जो हमने डिस्कस किए हैं। अगर टीचर्स इनको अंडरस्टैंड करते हैं और अप्लाई करते हैं प्रैक्टिकली क्लासरूम में, यानी उनको पता है कि ऑडिटरी लर्नर कौन है, उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, एक्टिविटीज़ अकॉर्डिंगली डिज़ाइन करते हैं, और इसी तरीके से विजुअल कौन से हैं, उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, Kinesthetic कौन से हैं, उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। अगर इसको प्रॉपर अंडरस्टैंड करता है एक टीचर तो डेफिनेटली उसकी टीचिंग भी बेहतर होगी और फिर Learning बच्चों की ज़्यादा देर पा और मुअस्सर हो पाएगी।